मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी का जीवन परिचय। उबैदुल्लाह का जन्म 10 मार्च 1872 को ब्रिटिश भारत के पंजाब के सियालकोट जिले में एक सिख खत्री परिवार में बूटा सिंह उप्पल के रूप में हुआ था। उबैदुल्लाह के जन्म से चार महीने पहले उनके पिता की मृत्यु हो गई और बच्चे का पालन पोषण उसके दादा ने दो साल तक किया। दादाजी की मृत्यु के बाद उनकी मां उन्हें अपने नाना के घर अपने पिता की देखभाल के लिए ले गईं। बाद में जब उनके नाना की मृत्यु हो गई तो युवा बूटा सिंह को ब्रिटिश भारत के पंजाब के जामपुर तहसील में उनके चाचा की देखभाल का जिम्मा सौंपा गया। बूटा सिंह उप्पल ने पंद्रह साल की उम्र में इस्लाम धर्म अपना लिया और अपना नया नाम उबैदुल्लाह सिंधी चुना और बाद में दारुल उलूम देवबंद में दाखिला लिया। वह दिसंबर 1915 में काबुल में गठित भारत की अनंतिम सरकार में शामिल हो गए और प्रथम विश्व युद्ध के अंत तक अफगानिस्तान में रहे। अठारह सौ इक्यानवे में उबैदुल्लाह ने देवबंद स्कूल से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। अठारह सौ निन्यानवे में वह सिंध प्रांत के सुकूर क्षेत्र के लिए रवाना हुए। 1909 में महमूद अल हसन के अनुरोध पर वह उत्तर प्रदेश के देवबंद स्कूल में लौट आए। यहाँ उन्होंने छात्र संगठन जमीयतुल अंसार के लिए बहुत कुछ किया। उबैदुल्लाह अब गुप्त ब्रिटिश विरोधी प्रचार गतिविधियों में बहुत सक्रिय थे। 1912 में उन्होंने एक मदरसा नज़ारतुल मारिफ की स्थापना की, जो लोगों के बीच इस्लाम का प्रचार और प्रसार करने में सफल रहा। 1915 को अभियान के भारतीय, जर्मन और तुर्की सदस्यों की उपस्थिति में अमीर हबीबुल्लाह के बाग ए बाबर महल में भारत की अनंतिम सरकार की स्थापना की गई थी। इसे क्रांतिकारी निर्वासित सरकार घोषित किया गया था, जिसे ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ फेंकने पर स्वतंत्र भारत की कमान संभालनी थी। इसके बाद उबैदुल्लाह अफगानिस्तान से रूस चले गए, जहां उन्होंने सोवियत नेतृत्व के निमंत्रण पर सात महीने बिताए और 1923 में उबैदुल्लाह रूस छोड़कर तुर्की चले गए, जहां उन्होंने 1924 में शाह वलीउल्लाह आंदोलन के तीसरे चरण की शुरुआत की। उन्होंने इस्तानबुल से भारत की स्वतंत्रता के लिए चार्टर जारी किया। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के राजनीतिक कार्यकर्ता थे। डॉन समाचार पत्र कराची के अनुसार मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी ब्रिटिश भारत की आज़ादी और भारत में एक शोषण मुक्त समाज के लिए संघर्ष किया था। वह 1915 में अफगानिस्तान में स्थापित भारत की पहली अस्थायी सरकार के गृह मंत्री भी थे।
उबैदुल्लाह सिंधी भारत के नई दिल्ली में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय जामिया मिलिया इस्लामिया के आजीवन सदस्य थे। उन्होंने बहुत कम वेतन पर लंबे समय तक जामिया मिलिया इस्लामिया में सेवा की। जामिया मिलिया इस्लामिया में doctor Zakir Hussain hall of boys residence में एक बॉयज़ हॉस्टल का नाम उनके नाम पर रखा गया है। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी 1944 में अपनी बेटी से मिलने के लिए रहीम यार खान के लिए रवाना हुए। रहीम यार खान जिले के खानपुर शहर के पास दीनपुर गांव में वह गंभीर रूप से बीमार पड़ गए और 21 अगस्त 1944 को उनकी मृत्यु हो गई।